एक जून दोहजार सोला से पूरे देश में इंकम डिक्लेरेशन स्कीम लागु हुआ है जिसके दहद हम अघोशित आई को घोशित कर सकते हैं प्रदान मुख्य आईकर आयुप गुजरात के स्री बलूइंदर सिंह जी से नमस्कार mine क्या है ये स्कीम क्या उसका प्रारूप होगा आप हमारे दरशकों को बताए यह स्कीम जो है मानलीय त्क Grandpa 시 जी ने लागू की है और एक जून दो हजार सोला से लागू की गई है और इसका नाम जो है इनकम डिक्लिरेशन स्कीम दो हजार सोला है इस स्कीम के तहट जिसकी स्वी विक्ति ने अपनी आए घोशित नहीं की हो पहले के सालों में या अपनी कोई असेट उसने नहीं डिस्क्रोज की हो डिपार्टमेंट को या कोई भी अनकाउंटेट वैसे से जो असेट खरीदी हो उसको वो गोशित कर सकता है और एक निश्चित प्रतशत उसके उपर टेक्स पेनल्टी भरके जो है अब उस असेट को जो है नंबर एक की सर ये स्कीम के तहद किस प्रकार की आई को वो गोशित कर सकता है और क्या टेक्स या पेनल्टी उसमें लगेगी वो जो इस स्कीम के तहद जो है किसी भी प्रकार की आई को गोशित कर सकता है हर तरह की इंकम जो है इंकम टेक्स में चार्जेवल है और किसी भी तरह की में रखी हो किसे भी तरह कि investment Will said की गई हो उस investment को set को भी以前 कर सकता है और इसके ऊपर जो है कुल कर जो है 45 प्रतिश्यर में तीश प्रतिश्यर्च टेट सारे साथ प्रतिश्यर्च्र जो है क्रिशे कर लियान कर ये और साथ प्रतिश्यर्च PN Judy है अगर कोई करदाता इस स्कीम के तहट अपनी आई-खोसित करने को राजी हो जाता है तो उसको क्या बेनिफीट मिलागा क्या लाब हो होंगे और या असेट उसने कोई बेनामी या किसी दूसरे नाम पर रखी है उससे भी वो टेंशन से फ्री हो जाएगा और उसके अपने नाम पर प्रपर्टी होगी अपने नाम पर पैसा होगा जिसका वो बिजनेस में खुले तरीके से उपयों कर सकता है कहीं भी इन्वेश् स्कीम का एक्ट आया है और उसके तहत जो है नियम बनाए गया है इसकीम 16 2016 से जो है यह चालू है हमारे यहां पर इस संबंद में एक फेसिलिटेशन काउंटर जो है वो खोला गया है उस पे कोई भी जो है इनकम डिकलर करना चाहता है अपनी वो यहां पर आके मिल सकता है औ वो फोर्म बर सकता है उसके बाद उसके ऊपर जो है प्रिंसिपल कमिशनर जो उसका प्रिंसिपल कमिशनर है वो उसके ऊपर उसको सर्टिफिकेट देगा और उसके बाद वो तीस नवंबर तक टेक्स भर के अगर तीस नवंबर तक टेक्स भर देता है तो उसकी वो इनकम चुपाने के जो परणाम भुगतने पड़ेंगे वो काफी गंबीर होंगे और वो इंकम उसकी एक तरह से कंसील्ड इंकम माने जाएगी उस पर पेनाल्टी भी उस पर लग सकती है प्रोसिकुशन भी लग सकता है इस तरह के सारे जो कंसीक्वेंसेज जो एक्ट में है वो अगर उसने डिकलेर नहीं किया भी जो है तो उस फेलियोर के वज़े से उसको भुगतने पड़ेंगे उन उन कंसीक्वेंसेज से वो बच सकता है जी तो ये थे गुजरात के मुख्यकर आयोग तो उसका कहना है कि अगर इतना अच्छा म मुखा मिला है करदताओं को जो गोशित आए है उसको कोशित करने के लिए तो ये मुखा चुकना नहीं चाहिए देश्वी वारत अरिया डीडी नियूस एमदबाद